Hello friends, welcome to ROYAL STUDY. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आए हैं और आज 26 मई 2023 3rd shift का एनालिसिस आपको कवर करवाएंगे। इससे पहले हम फर्स्ट और सेकंड दोनों शिफ्टों का एनालिसिस आपको कवर करवा चुके हैं। यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी आई बटन पर, आप क्लिक करके उन वीडियोस को भी जरूर से देखिए, क्योंकि पूरे पूरे क्वेश्चन हमें मिल चुके थे, हमने पूरे क्वेश्चन आपके कवर करवाए और इस वीडियो में भी पूरे क्वेश्चंस मिले, सारे इस वीडियो में हम कवर करेंगे। इस वीडियो की पीडीएफ के लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। ये स्टेप आप फॉलो करेंगे, तीन स्टेप है ये, इनसे आप आसानी से पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो आप अब बार बार मैसेज करने से बचेगा और ये स्टेप फॉलो करेंगे तो बड़ी आसानी से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। हमारी जेल प्रहरी की स्पेशल Test series है, डेडिकेटेड है गाइस। पूरे जो क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं आपके एग्जाम में, उसी पैटर्न पर सेम टू सेम बेस्ड है पूरी Test series. आप डेमो जरूर से चेकआउट करिएगा और अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस नहीं की है तो जल्दी से कर लीजिएगा एग्जाम से पहले, अगर थोड़ा भी आपके एग्जाम में टाइम है तो, क्योंकि इसी पैटर्न पर पूरे क्वेश्चंस बन रहे हैं। और इस वीडियो में सभी पांचों सब्जेक्ट के क्वेश्चंस हम कवर करेंगे पूरी डिटेल के साथ में। सो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, क्लियर है। इसके अलावा गाइज आज के जो क्वेश्चंस हमें सेंड किए हैं 3rd shift के, ये राहुल यादव जी जो कि दतिया से हैं, 81 स्कोर इन्होंने किया है। और उमेश परमार जो जी जो कि इंदौर से हैं, इन्होंने 63 स्कोर किया है। तो इन दोनों ने आज क्वेश्चन सेंड किए हैं, क्लियर है। और अपने जो क्वेश्चन है वो आप हमें नंबर पर जरूर सेंड करें जब भी एग्जाम है आपका। देखिए ये जो है इन लोगों ने सेंड किए हैं, हमें काफ़ी हेल्प यहाँ से मिली है हमें क्वेश्चंस को कलेक्ट करने में। बाकी और भी क्वेश्चंस हमें सेंड किए गए हैं, सबका नाम बताना यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो पाता है। जो ज़्यादा क्वेश्चंस हमें सेंड करते हैं उनका नाम बेसिकली हम यहाँ पर शो कर देते हैं, क्लियर है। तो आप भी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस हमें सेंड करें ताकि हमें भी और आपको भी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल पाए। तो इन नंबर को जरूर से नोट डाउन करके रखिएगा, जब भी एग्जाम हो आप हमें क्वेश्चंस जरूर से अपने सेंड किया करें। आइए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। गाइस उससे पहले बता दें, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। हमारा पहला क्वेश्चन है गाइस जीके करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन है, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। दक्षिण बटन द्वीप राष्ट्रीय उद्यान ये भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। और गाइज हमने सुबह और सेकेंड यानी फर्स्ट और सेकंड दोनों शिफ्टों में जो क्वेश्चंस कवर करवाए वहां से भी सीधे सीधे क्वेश्चंस इसमें आपके आए हैं, तो वो भी हम कवर करवाएंगे कि कौन कौन से क्वेश्चंस आपके सीधे सीधे देखने को मिले हैं। तो भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा दक्षिण बटन द्वीप राष्ट्रीय उद्यान। भारत देश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान दक्षिण बटन द्वीप राष्ट्रीय उद्यान है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में देखने को मिलता है। यह सिर्फ जीरो दशमलव जीरो तीन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। उन्नीस सौ सतासी में डगोंग प्रजाति की रक्षा के लिए इसको स्थापित किया गया था, जो कि एक प्रकार का समुद्री स्तनपायी है। पार्क जो है इसकी समुद्री जीवन की एक विविध श्रेणी का घर है ये। इसमें कोरल मछली, कछुए, समुद्री एनु एनीमोन ये बेसिकली देखने को मिलते हैं। और हेमिस जो नेशनल पार्क है ये भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। तो अगर पूछा जाए कि भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है तो हेमिस नेशनल पार्क आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा दादर और नगर हवेली का क्षेत्र भारत में शामिल किया गया? तो ये दसवां संवैधानिक संशोधन के तहत किया गया था। 1961 में संविधान में दसवें संशोधन ने दादर और नगर हवेली को भारत का हिस्सा बना दिया और उन्नीस सौ सतासी में इस क्षेत्र को केंद्र शासित प्रदेश का खिताब भी दिया गया। तो भारतीय संविधान के संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के ने दादर और नगर हवेली को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में शामिल किया है। देखिए उन्नीस सौ इकसठ जो ये हुआ है, इसने बेसिकली इसको केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भी शामिल कर दिया है। उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार भारतीय संविधान में संशोधन किया गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया है गाइज हमारा, उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस में आज़ादी के समय भारत के रक्षा मंत्री कौन थे? तो उस टाइम पर भारत के रक्षा मंत्री थे बलदेव सिंह जी। क्लियर है, बलदेव सिंह जी 1902 से उन्नीस सौ इकसठ, यानी कि भारत के जो स्वतंत्र भारत के स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले रक्षा मंत्री थे ये बलदेव सिंह। स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले रक्षा मंत्री थे और कब से कब तक रहे हैं? तो पंद्रह आठ उन्नीस सौ सैंतालीस से तेरह पाँच उन्नीस सौ बावन तक भारत के रक्षा मंत्री के रूप में इन्होंने काम किया है। तो स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री थे बलदेव सिंह, याद रखिएगा। और उनका जन्म हुआ था ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ दो को पंजाब के रोपड़ जिले के डुमन्ना गांव में एक सिख परिवार में इनका जन्म हुआ था। और इनका जो निधन हुआ है उन्नीस सौ इकसठ में हुआ। एक उद्योगपति और राजनीतिज्ञ भी ये थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, आगरा में लाल किले को, यहाँ पर आपका दिल्ली का लाल किला जो है ये नहीं पूछा गया है, यहाँ पर आगरा में भी लाल किला देखने को मिलता है, तो वही पूछा है आगरा में लाल किले को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर कब घोषित किया गया? तो उन्नीस सौ तिरासी में किया गया है। आप देख लीजिएगा इस क्वेश्चन को, ये आपका पूछा गया है आगरा वाले लाल किले के बारे में। तो आगरा के किले को लाल किला, आगरा का लाल किला भी कहा जाता है। आगरे के किले को आगरा का लाल किला भी कहा जाता है। और ये बलवा पत्थर का सोलहवीं शताब्दी का एक बड़ा किला है। पश्चिम मध्य उत्तर प्रदेश के ऐतिहासिक शहर आगरा में यमुना नदी के तट पर ये बेसिकली स्थित है। इसकी स्थापना मुगल बादशाह अकबर ने करवाई थी। किसने? अकबर ने इसकी स्थापना करवाई थी। किले के परिसर को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल में नामित किया गया था। किले का निर्माण अकबर ने सोलह पंद्रह सौ पैंसठ में किया था और इसके निर्माण में करीबन आठ वर्ष का टाइम लगा था। ये जो किला है ये शक्ति बल और लचीलापन का प्रतीक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधी भाषा को किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था? तो ये अनु, ये आपका संशोधन था इक्कीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस के तहत इसको आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। सिंधी भाषा को उन्नीस सौ उनसठ के 21वें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था और आठवीं अनुसूची उन भाषाओं को सूचीबद्ध करती है जिन्हें विकसित करने की ज़िम्मेदारी भारत सरकार के पास में होती है। तो संविधान की आठवीं अनुसूची में मूल रूप से चौदह भाषाओं को शामिल किया गया था और उन्नीस सौ बानवे में अधिनियमित इकहत्तरवां जो संवैधानिक संशोधन था, इसमें तीन और भाषाएँ जैसे कोंकणी, मैतेई जिसको मणिपुरी बोला जाता है और नेपाली, इनको तीन भाषाओं को शामिल किया गया था। इसके बाद में बानवेवा संविधान जो संशोधन जो हुआ था 2003 में, इसमें बोडो, डोंगरी, संथाली और मैथिली इन चारों को जोड़ा गया था। तो इसके बाद में भाषाओं की जो कुल संख्या हो गई ये हो गई बाईस। तो याद रखिएगा संविधान की आठवीं अनुसूची में मूल रूप से भाषाओं की जो संख्या है अभी ये बाईस है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, नरेंद्र मोदी ने सोवा मन की बात भाषण कहाँ से दिया था? तो हंड्रेड नंबर का यानी सोवा जो एपिसोड था ये आपका हंड्रेड हंड्रेड नंबर का एपिसोड था इसका मन की बात का, ये कहाँ से इन्होंने दिया था? तो इन्होंने ये दिया था न्यूयॉर्क में स्थित संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय से ये भाषण इन्होंने दिया था। याद रखिएगा न्यूयॉर्क में स्थित संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में पीएम मोदी ने मन की बात के सोवे एपिसोड का सीधा प्रसारण किया था, यानी हुआ था यहाँ से, और 30 मिनट का बेसिकली ये कार्यक्रम था जो कि live चला था, रेडियो के माध्यम से ये हुआ था मन की बात कार्यक्रम। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, यामिनी कृष्णमूर्ति किससे संबंधित है? कुचिपुड़ी नृत्य नृत्यांगना है ये आपकी। तो यामिनी कृष्णमूर्ति एक कुचिपुड़ी नृत्यांगना है, भारतनाट्यम भी ये करती है और ए फैशन फॉर डांस उनकी आत्मकथा है, तो ये भी हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए। अगला क्वेश्चन है, चंद्रा नायडू का संबंध किस क्षेत्र से है? तो क्रिकेटर है ये, क्रिकेट से इनका संबंध है। भारत की पहली महिला क्रिकेट कमेंटेटर है ये चंद्रा नायडू, इनका निधन हो गया, तो याद रखिएगा इन क्रिकेट से इनका संबंध है। और वहाँ देश के पहले टेस्ट कप्तान सी के नायडू की बेटी है, बेटी थी। उन्होंने 1977 में इंदौर में राष्ट्रीय चैंपियन बॉम्बे, जिसको आप मुंबई, और एम सी सी के बीच मैच के दौरान अपनी पहली कमेंट्री की थी इन्होंने। और उन्होंने अपने दिवंगत पिता और प्रतिष्ठित क्रिकेटर पर एक किताब C K Naidu a daughter remembers भी लिखी है। तो क्लियर है, तो ये पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई थी, किसके द्वारा? चंद्रा नायडू के द्वारा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, विश्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो विश्व बैंक की स्थापना हुई थी उन्नीस में। विश्व बैंक की स्थापना हुई थी, इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में स्थित है। विश्व बैंक एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है जो पूंजीगत परियोजनाओं को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से निम्न और मध्यम आय वाले देशों की सरकारों को ऋण और अनुदान प्रदान करता है। और इसमें दो संस्थान शामिल है, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक जिसको आईबीआरडी बोलते हैं, और अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ जिसको आईडीए बोलते हैं। तो ये दोनों संस्थान बेसिकली इसमें शामिल है। विश्व बैंक के एक सौ नवासी सदस्य देश हैं।
क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, कृष्णमूर्ति को कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया? या फिर क्वेश्चन इस तरह से हो सकता है आपका, यामिनी कृष्णमूर्ति को 1977 में रिक्त स्थान सम्मान से सम्मानित किया गया था। तो संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार दिया गया था 1970 में। प्रख्यात नृत्यांगना है यामिनी कृष्णमूर्ति। इनको उन्नीस सौ अड़सठ में प्रतिष्ठित पद्मश्री और 2001 में पद्म भूषण सहित कई अन्य पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। जो भी दिया गया हो वो आप देख लीजिएगा एग्जाम में जो भी पूछा गया आपसे। 1970 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित इनको किया गया। यामिनी कृष्णमूर्ति ने उन्नीस सौ सत्तावन में मद्रास से अपने करियर की शुरुआत की थी इन्होंने। क्लियर है? इसके अलावा गाइस उन्हें तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम के स्थान नर्तकी होने का सम्मान प्राप्त है और कुचिपुड़ी नृत्य के ध्वजवाहक नृत्यांगना के रूप में भी इनको बेसिकली जाना जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि अनुच्छेद तीन सौ एक, तीन सौ ए है ये आपका किससे संबंध रखता है या किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 300 ए जो संबंध रखता है या संबंधित है ये संपत्ति के अधिकार से है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 300 ए संपत्ति के अधिकार से संबंधित है और चौवालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा संपत्ति का जो अधिकार है इसको मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया है। संशोधन के बाद इसे संविधान के भाग, देखिए भाग यहाँ पर जो आपका सात है, है ना, इसके अनुच्छेद इसके अनुच्छेद 301 के तहत कानूनी अधिकार बेसिकली इसको बना दिया गया। तो भाग सात में अनुच्छेद 301 ए में, है ना, ए के तहत कानूनी अधिकार इसको बना दिया गया, ना कि इसको मौलिक अधिकार, कानूनी अधिकार है। और वर्तमान में केवल छह मौलिक अधिकार हैं। क्लियर है? कितने? छह मौलिक अधिकार हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया, चंद्रपूर्ण का निधन हुआ वह कहाँ से थे? इस तरह का क्वेश्चन था। एग्जैक्ट ये वर्ड समझ में नहीं आ रहा है, या फिर अगर आपको पता है तो क्या है ये, एक किसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, आप हमें कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं, वहां पर इसका जवाब आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, शाहरुख खान को पद्मश्री अवार्ड कब मिला? तो 2005 में मिला। 2005 में भारत सरकार ने उन्हें भारतीय सिनेमा के प्रति उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, रामप्पा मंदिर कहाँ पर स्थित है? तेलंगाना में देखने को मिलता है रामप्पा मंदिर, जिसे रुद्रेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, और ये आपका तेलंगाना में स्थित है। भारत के तेलंगाना में स्थित एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल का मंदिर है ये। इसका निर्माण 1213 ईस्वी में काकतीय शासक गणपति गणपति देव के एक जर्नल रेचारला रुद्र द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था बेसिकली, तो शुरू करवाया गया था इसने। तो ये आप याद रखिएगा, तेलंगाना में देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है, किस नृत्य में ताज, माफ कीजिएगा, किस वर्ष में ताजमहल को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया था? तो ताजमहल को यूनेस्को में शामिल किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ताजमहल जो है ये आगरा शहर में यमुना नदी के दक्षिण किनारे पर स्थित है और यह मुगल सम्राट शाहजहां के शासनकाल के तहत बनाया गया था। इसे भारत में मुस्लिम कला के गहने और विश्व की विरासत की सार्वभौमिक प्रशंसनीय कृतियों में से एक होने के लिए उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल के रूप में नामित इसको किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, मणिपुर नृत्य किस राज्य का है? तो मणिपुर का है मणिपुर नृत्य, और इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई इस तरह से भी पूछा जाए तो मणिपुर आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मणिपुर नृत्य जिसे मणिपुरी रासलीला के रूप में जाना जाता है, आठ प्रमुख शास्त्रीय नृत्यों रूपों में से एक ये है और इसकी उत्पत्ति मणिपुर राज्य में हुई है। मणिपुरी भारत में भारत में भारत के छह जो शास्त्रीय नृत्य है उनमें से एक है। भारतनाट्यम, कथक, कथकली, कुचिपुड़ी, ओडिसी और मणिपुरी, ये आप याद रखिएगा। यह मणिपुरी के लिए स्वदेशी है। लोक परंपरा अनुष्ठान से जुड़े विभिन्न रूप इसकी विशेषता बेसिकली है, तो ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है अनुच्छेद 21 और आर्टिकल 44, यानी अनुच्छेद 21 और 44 से आपका क्वेश्चन बना है। तो अनुच्छेद 21 मौलिक अधिकार के बारे में वर्णन मिलता है, 44 में मिलता है समान नागरिक संहिता, सिविल यूनियन कोड आपका जो दे रखा है समान नागरिक संहिता से रिलेटेड है 44। तो याद रखिएगा अनुच्छेद 21 जो है, इस अनुच्छेद में घोषणा की गई है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि या विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। और आपका चौवालीस जो अनुच्छेद है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवालीस के भाग चार में समान नागरिक संहिता शब्द का स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया है। इसके अलावा गाइस कुचिपुड़ी और कथकली ये जो नृत्य है इनसे भी रिलेटेड क्वेश्चन आपका पूछा गया है। यहाँ पर गाइस हमें लगभग लगभग सारे क्वेश्चंस मिल चुके हैं जो आपके एग्जाम में एज it is पूछे गए हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और साइंस को कवर फटाफट कर लेते हैं। उससे पहले बता दें हमारे जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की स्पेशल Test series है। अगर आपने अभी तक प्रैक्टिस नहीं की है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ से प्रैक्टिस बड़े आराम से कर सकते हैं। जो लेवल आपकी एग्जाम में पूछे जाए सेम लेवल की Test series है। टॉपिक वाइज टेस्ट पूरे डले हैं, सब्जेक्ट वाइज डले हैं और एफएलटी पूरे डले हैं। तो आप एक बार जरूर से डेमो चेकआउट कीजिएगा, काफ़ी हेल्प वहाँ से आपको मिल जाएगी। क्लियर है? और काफ़ी अच्छे स्पेशल ऑफर चल रहा है और काफ़ी कम प्राइस इसकी कर दी है अब हमने, तो आप आसानी से इसको परचेस भी कर सकते हैं। हमारी एमपीएसआई की स्पेशल Test series है, एमपी कांस्टेबल की Test series है, इनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में जाएगी। ये बुक्स है हमारी और ये एमपीजी के कोर्सेस है, Test series है। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। आइए कंटिन्यू करते हैं साइंस से। साइंस का पहला क्वेश्चन है हमारा, आलू में कौन सा रोग होता है? तो झुलसा रोग बेसिकली इसमें ज़्यादातर देखने को मिलता है। प्लास्टिक फाइबर, ग्लास, प्लास्टिक, इस तरह से भी क्वेश्चन आपका पूछा गया। मूल्य इकाई एमएलटी किसकी यूनिट कितनी होती है? तो सात ये आपका करेक्ट आंसर है। श्यानता का एसआई मात्रक न्यूटन सेकेंड प्रति वर्ग मीटर आपका करेक्ट आंसर है। एक बाल्टी में लिक्विड है, उसे मिलाने पर वापस उसी अवस्था में आ जाएगा, उसका नाम क्या है? इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया, एग्जैक्ट सही पैटर्न में क्वेश्चन नहीं मिल पाया है। निम्न में से कौन सा डेंगू का नाम नहीं है, है ना? तो ये क्वेश्चन आपका मिला है, आया है आपका, और वो तीनों ऑप्शंस होंगे आपका, एक नहीं होगा, तो उस सिचुएशन में आपको देखना होगा थोड़ा सा। इसके अलावा जीव विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है या माना जाता है? अरस्तु को माना जाता है। हीमोफीलिया किस रोग से संबंधित है? तो पैतृक रक्त स्राव रोग से संबंधित इसका है। एसआई यूनिट में कितने इंटरनेशनल यूनिट है? तो सेवन है। क्रांतिक वेग का फॉर्मूला क्या है ये पूछा था। ग्लोबल वार्मिंग शब्द किसने दिया और उसकी उनकी मृत्यु कब हुई थी? तो दिया था वॉलेस स्मिथ ब्रोकर ने। 18 फरवरी 2019 को उनकी मृत्यु हुई थी।
अगला क्वेश्चन है, हिंदी की बात करें, हिंदी में रचना के आधार पर भेद कितने प्रकार के होते हैं, ये क्वेश्चन पूछा है। कारक से क्वेश्चन बनाया है आपका, मुहावरे, भूतकाल और भविष्यकाल, इन काल से रिलेटेड भी क्वेश्चंस बन रहे हैं। वर्णमाला से क्वेश्चन है, विशेषण से, रस छंद अलंकार से, समास से और तत्सम तद्भव से क्वेश्चंस बना है। शुद्ध वर्तनी आपकी आई है, पर्यायवाची आपका आया, विलोम आपका देखने को मिला है। इसके अलावा शुद्ध अशुद्ध से क्वेश्चन से, भाववाच्य से, शब्द युग्म, राम बाजार गया आम लेकर आया मैं कौन सा काल है, इस तरह से क्वेश्चन बनाए। करुण रस का स्थायी भाव कौन सा है, तो शोक होता है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। बात करें इंग्लिश में गाइस, तो इंग्लिश में आइटम से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आइटम से क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके, नरेशन से क्वेश्चंस बने हैं आपके, एरर से, पी क्यू आर एस से क्वेश्चंस बने हैं, एक्टिव पैसिव वॉइस से, सिनोनियम से क्वेश्चंस बने हैं, एंटोनियम से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। बात करें मैथ्स में, तो मैथ्स में समय कार्य दूरी से क्वेश्चंस बने हैं, क्षेत्रमिति से, नाव धारा आपकी आई है, मिश्रण से क्वेश्चंस बने हैं आपके, संख्या पद्धति आपका पूछा गया। इसके अलावा ज्यामिति से क्वेश्चंस पूछा, एस आई सी आई से क्वेश्चंस पूछा गया, अनुपात समानुपात से, आयु से, प्रतिशत से क्वेश्चंस बना है आपका। इसके अलावा लाभ हानि से क्वेश्चंस पूछा है, सरलीकरण सिंप्लीफिकेशन से और एवरेज औसत से भी क्वेश्चन आपका पूछा है। तो यहाँ पर पूरे पांचों के पांचों सब्जेक्ट हमने आपको बताया कि किस तरह से कहाँ कहाँ से आपके क्वेश्चंस पूछे गए। जहाँ तक हमें लगा है पूरी डिटेल आपको देने की कोशिश हमने की है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। इस वीडियो की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। एप्लीकेशन की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में हमने डाल दी है, आप जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। जेल प्रहरी की स्पेशल Test series है गाइस, अगर इनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, काफी अच्छे स्पेशल ऑफर इस पर चल रहा है। आप एग्जाम से पहले अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, काफी हेल्पफुल आपके लिए रहेगा। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से डाउनलोड करके, और इस वीडियो की भी पीडीएफ वहीं पर मिल जाएगी टेलीग्राम एप्लीकेशन पर। ये स्टेप आप फॉलो करेंगे, तीन स्टेप है, आसानी से फॉलो कर सकते हैं, तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी। हमने ऑलरेडी पीडीएफ यहाँ पर अपडेट कर दी है। क्लियर है? तो I think ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपका आगे आने वाले दिनों में कभी भी एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर जो आपको स्टार्टिंग में बताया नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर सेंड करें ताकि आपको सटीक एनालिसिस हम प्रोवाइड कर पाए। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे गाइस कल के 1st Shift के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।